जाने मोदी के जन्मदिन पर उनकी पत्नी जशोदा बेन ने पति के लिए क्या किया। नमस्कार। भारत के पीएम narendra modi का मंगलवार को 69वां जन्मदिन था। पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी ने इस दिन को धूमधाम के साथ मनाया गया। कहीं उनके लिए केक काटा गया तो कहीं गरीबों को भोजन भी करवाया गया। मोदी ने इस बार अपना जन्मदिन गुजरात में मनाया। उन्होंने पहले नर्मदा में पूजा की और इसके बाद अपनी मां से मिलने घर गए। जाने उनकी पत्नी जशोदा बेन ने अपने पति के लिए क्या किया। प्रधानमंत्री narendra modi की उनके परिवार ने बहुत समय पहले ही शादी करवा दी थी। हालांकि गृहस्थ जीवन उनको रास नहीं आया और देश की सेवा के लिए वो अपनी पत्नी को छोड़कर चले गए। इसके बाद से ही मोदी राजनीति में आगे बढ़ गए और देश के प्रधानमंत्री बन गए। हालांकि दोनों के बीच कभी तलाक नहीं हुआ और आज भी उनकी पत्नी जशोदा बेन मोदी को ही अपना पति मानती है। मोदी के जन्मदिन के अवसर पर जशोदा बेन ने सोमवार को उनके लिए पूजा की। हालांकि इसकी सूचना गुप्त रखी गई थी। सोमवार को जशोदा बेन पश्चिम बंगाल के आसनसोल में मौजूद कल्याणेश्वरी मंदिर आई। यहां उन्होंने अपने पति के नाम से पूजा पाठ करवाया। उनकी इस पूजा की सूचना मंदिर के पुजारी को भी नहीं दी गई थी। जशोदा बेन ने ही बताया कि वे पूजा उनके और उनके पति मोदी के नाम से होगी।